प्रहान मंत्री अपसे कुछ ही क्षणों के बाद जो जिस बात का जिक्र आप कर रहे थे कि पुने मेट्रो रेल परियोजना उसका उदगाटन करने वाले हैं तो उस जगह पे प्रहान मंत्री पहुंच चुके हैं और अपसे कुछ ही क्षणों के बाद वो उदगाटन करेंग पूने मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का तो शिशर पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिहाद से जब मैं यह कह रहा था कि पूने जैसे शहर के लिए और भी महतुपूर्ण हो जाते हैं यह सारी चीजें क्योंकि जिस तरह से वहाँ पे आबादी है वहाँ पे लोग अब तक का जो ज अगर पूने में हम बात करें की पूलिक यातायाद की कोंची सूधा उपलब तो आप मुमन सबसे रोड से ट्राफिक जादा होता है वहाँ कि ट्रीन की सूधाया उपलब देले कि कुछी सेशन पूने रेलवे सेशन शिवाजी मेलर रही सेशन की आपकरें लेकिन अगर अं और यह अगर दिखा जाए अपकी अधिया ज़्यान के पर अभी प्रणु परणु मेटरो होलर के कि अच्टम प्याप्स की परणु परें मेटरो का जाए आगरम बात के लिए पूने और आउटर पूने में इस वक्त तरकार दुनता ही है इसमें प्प्रिक उच्वर्ट से पुरिए का दूसरा रहा है स्वागे यहां सब्सक्राइब कि आज देख रहे हैं और वहां पर पहुंच चुके हैं और वहां पे तमाम जो अधिकारी हैं वह भी वहां मौझूद है और प्रहार मंत्री याब देई है यह कुछ बहुत ही महतुपून तस्वीरें जिसका की मैं जिकर कर रहा था पुने मेट्रो रेल प्रोजेक्ट उसका प्रहाम मंत्री ने अनावरन कर दिया है बहुत ही महतुपून यह आज का दिन पब्लिक ट्रांस्पोर्ट के लिहां से और शुशिर यह मेट्रो ची गती कि एक रुटका का Suppose会 बोगृ प्रवाश में अंफटी फ़िए पुरा रवाश परें तुर्दी आने वाले समय तेन सेया fifteen पारे में पर आए गार और यह जो प्रहान मंत्री अबलोकन कर रहा है इस पूरे एग्जिविशन का जिसमें कि मेट्रो रेल की पूरी जो जाल है पूरे शहर की उसका वो अबलोकन करें कुछ अगर आप बता सेंगे कि आप फेस बन बता रहे थे और फेस टू अब मुझे लगता है कि यह फेस टू में कौन कों से स्ट्रेशन बनेंगे उसके वारे में यह सारी चीज़े होंगी जैसे मैंने पहले करते हैं कि पीज़े वारे मेट्रो का शौर्ट और जो विजन तो एक वार्गेट और बूसरा जो है पीज़े प्रिश्वड़ इनकों जो इस दूसरे दर के बात करें तो रामवाडी से लेके वारे में श्रूर बनायता है यहां पर भी एक जुरूर बना तो आज के रूस पर जो है काम किया गया तक्रिवाट प्रियोजना है आज शुषर आपकी आवाज ठीक तरीके से नहीं पहुंच पा रही है हम यह तस्वीरें लोगों को दिखा रहे हैं कि किस तरह से प्रहान मंत्री जो प्रदर्शनी का देख रहे हैं और जैसा कि इस मैंतरी आपको बताया कि इसकी आधार शुया चौबीस दिसंबर दोहजारर सॉला को प्रहानमंत्री मोदी के द्वारा ही रखे रखी गई थी 24 دسمर 2016 को प्रषान मंत्री ये जो 32.2 km के कुल परयोजना है उस में 12 km खंड का प्रफानमंत्री आज जो उद्खाटन कर रहे हैं 32.2 km से 12 km के है उसका प्रफान उद्खाटन किया और इस पूरी परयोजना पर अगर बात की तो ग्यारह हजार चार सो करोड उपैसे भी अधिक की लागत आई है प्रहान मंत्री आज यहां पर पहुंचे हुए हैं अब वो राइट भी करेंगे जैसा कि बता जा रहा हमें और इस वक्त वो गरवारे मेट्रेस्टेशन पर हैं और इस वक्त वहां पर प्रदर्शनी का वो ग्यारह हजार चार सो करोड उपैसे भी अधिक की लागत आई है और कुल जो लंबाई है वो 32.2 किलो मेटर की होगी जिसमें की आज 12 किलो मेटर खंद का प्रहान मंत्री उद्गाटन गुनों ने किया है हम लों का जो एक्सपरियंस रहा है दिल्ली मेटरो की बात की जाए हम यहां टोकन लेते हैं लेकिन ये एक नए तरह का टिकट की जो ब्यवस्ता है वो देखिए कि प्रहान मंत्री एक एप के थो डिजिटली वो पूने मेटरो में सफर करने के लिए जो टोकन लिया जाता है प्रहान मंत्री उसको डिजिटली यहां पे ले रहा है इस एप के जरीए मेरे ख्याल से उस एप के जरीए उस टिकट लेने का काम पूरा होगा और फिर वो मेटरो के सवारी कर पाएंगे सामाने ते आईए उनको उसके वज़ में एक जो पावती है वो दिया जा रहा है और और यह आप तस्वीर देख सकते हैं बहुत ही महतुपुन पुने के लिए आज का दिन वहां के पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए पब्लिक मोबिलीटी के लिए ट्रांसपोर्ट के लिए हासे महतुपुन यह दिन और यह वहां पे जो मौजूद मीडिया उनको दिखाते ह वे कि किस तरह से नोंने टिकट लिया है और वो उस टिकट के जरीए अब वो उस पुने मेट्रों में सवार होंगे जिसका कि प्रहान मंत्र ने वो घाटन किया और जैसा कि हम ने कहा कि कुल लागत जो आई वो 11,400 करोड पैसे भी अधिक की लागत आई है उस पुने मेट्रों को बनाने में कुल जम लंबाई जो होगी स्ट्रेच जो होगी वो 32 किलो मेट्र से अधिक किये इसकी लंबाई होगी पुने मेट्रों की जिसमें कि आज 12 किलो मेट्र का जो खंड है उसका प्रहान मंत्र ने वो घाटन किया और पुने में जो पहले चरह ने फरस्ट फेज मे PCMC से स्वारगेट और वनाज से रामवाडी इस दो रूट पर मेट्रो दोड़ेगी और फस्ट फेज में आप याद रखिए पुने में यहाँ पर फस्ट फेज में PCMC से स्वारगेट और वनाज से रामवाडी इन दो रूटों पर मेट्रो चलेगी PCMC से स्वारगेट तक की जो लंबाई है वो 11.4 किलोमेटर ये लंबा रूट है और इस रूट पर 14 स्टेशन होंगे PCMC से स्वारगेट रूट पर शिवाजी नगर से स्वारगेट तक 6 किलोमेटर का जो रूट है वो अंडरग्राउंड होगा और इस route पर 5 station पड़ेंगे मुठा नदी के नीचे ये route बनाया गया ये भी काफी महतुपूर्ण है और वनास से रामवाडी 15,5 km से अधिक की दूरी 15.7 km का जो route है वो पूरी तरह से elevated है और इसमें कुल 16 stations होंगे तो ये कुछ broad जानकारी आपको किस तरह से ये metro का प्रोजेक्ट बनाया गया है इसमें कौन-कौन से elevated होगा कौन साब का underground होगा हरित संकल green initiatives मुझे लगता है कि इस metro station में और खासकर metro project में किस तरह से solar energy का भी use किया गया है rain harvesting का कैसे हम उसका use करें बारिश के पानी को reuse करके उसका कैसे सदूपियों किया जाए जो सौर उर जा है solar energy है उसका कैसे use किया जाए इन तमाम चीज़ों का इन station पर ख्याल रखा गया है ये बहुत ही महतुपन बातें और ये मैं देख पा रहा हूँ कि कच्रे से किस तरह से कंचन बनाने की कोशिश की गया मुझे लगता है कि इस जो कच्रे से कंचन बनाने की दिश्वा में इसमें भी कुछ ऐसे recycle करके चीज़ें बनाएं होगी जिनका कि इस्तेमाल इन मेट्रो इस्ट्रेशनों के निर्मान में किया गया होगा ये मेट्रो ने सर्फ मेट्रो बलकि मेट्रो नियो एक नए तरह का मेट्रो जिसमें की solar energy है recycle की वी चीज़ों का निर्मान इसमें इस्तेमाल किया गया है West to wealth जिसका एक concept प्लाहन मंतरी कई बार कहते हैं कि हमें West को कच्रे को कच्रे के तोर पर नहीं उसे कंचन के तोर पर West wealth के तोर पर हमें उसको समझना चाहिए उसका इस्तेमाल करना चाहिए मेरे ख्याल से इन तमाम प्रोजेक्ट्स में भी इन बातों का ख्याल रखा गया होगा गरवारे college गरवारे मेट्रो इस्टेशन आप देख सकते हैं प्रहान मंत्री ने खुद टिकट खरीदा डिजिटली खरीदा एप के जरीए खरीदा और उसके बाद elevated accelerator के जरीए अब वो स्टेशन प्लाटफॉर्म पर की तरफ जाते हुए और यहां से वो प्रहान मंत्री सफर करेंगे मेट्रों में बैठ कर यह बहुत ही महत्वपुर्ण पुने के पबलिक ट्रांसपोर्ट के लिहास से आज का दिन और जैसे के हम बता रहे हैं कि कुल लंबाई जो है वो इस पूरे प्रजेक्ट में वो 32 दश्रमलब 2 किलो मीटर यह इसकी कुल लंबाई है जिसमें कि आज 12 किलो मीटर खंड का वो प्रहर मंतरी नोद घाटन किया है आप पीछे देख सकते हैं महाराश्टर के राज जिपाल भी मौजूद हैं तमाम और जो वरिस्ट अधिकारी है मेट्रों से जुड़े हुए वो यहां पर मौजूद और यह उस कारी के मस्तर पर प्रहर मंतरी पहुँच चुके हैं बीजेपी के वरिस्ट ने था एनसीपी के वरिस्ट ने था तमाम लोग वहां पर मौजूद और बटन दबा कर प्रहां मंतरी ने इस पूरे π्रोजेक्ट का वो उदगाटन कर रहे हैं और ये देखिए पुने मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का विधिवत उदगाटन हो चुका है प्रहान मंत्री ने अब वो हरी जंडी दिखाएंगे यहां से अब मेट्रो जाएगी और सबसे पहले स्वार गेट और वनाज से रामवारी दो रूट पर म मंत्री ने इस मेट्रो रेल को रवाना किया वो खुद भी इसकी सवारी करने वाले हैं वो जैसा कि हमने आपको बताया कि पुने शहर एक कौस्मो पॉलिटन शहर है यहां एक मिनी इंडिया का आप दर्शन कर सकते हैं अब तक जो ट्रडिशनल मोड थे ट्रांसपोर्ट के बस की बात हो और टोज की बात हो उसके बाद ही एक नई दशा और दिशा दिखाने का काम करेगा पुने जैसे शहर के लिए पुब्लिक ट्रांसपोर्ट प्रहान मंत्री मेट्रो के अंदर प्रवेश कर चुके हैं और हम देख सकते हैं कि कुछ आम जो नागरिक हैं वो भी यहां मौझूद उनके साथ प्रहान मंत्री गुफ्तगू करते हुए उनके साथ बातचीत करते हुए महराश्ट्र का पुने शहर और पुने को महराश्ट्र के मुंबई और नागपूर के बाद ये तीसरा शहर जहांकि मेट्रो का निर्मान कारी पूरा हुआ है बारह किलो इस तरह से प्रहान मंत्री हमने कई बार देखा है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट जब वो खुद बैट कर सवारी करते हैं कहीं ने कहीं एक संदेश देने की भी कोशिश होती है कि आप भी प्ररीत हों प्रहान मंत्री से और आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट का अधिक सधिक प्रय वो जरूर वो शेयर कर रहे होंगे किस तरह से पब्लिक टांसपोर्ट जरूरी है और वो लड़कियां भी बताएंगी किस तरह से अब उनके शहर में जब ये मेट्रो का काम पूरा हो गया है मेट्रो चलेगी तो किस तरह से उनके जीवन पर इसका प्रभाव पड़ेगा किस सकारात्मक परभाव पड़ेगा उनकी जीवन पर यह अब मेट्रो चल पड़ी है महा मेट्रो प्रहान मंत्री ने आज एक बहुत बड़ा तौफाज पूढे के वासियों को दिया है प्रहान मंतरी नेरेंद मोधी मेट्रो में सवार और स्वारगेट मेट्रो एस्टरसन से ये ट्रेंड चली और बहुत ही महतुपूर्ण आज का दिन उनके साथ कुछ खास लोग और कुछ बच्चे भी वहाँ मौजूद हैं उनके साथ प्रहान मंतरी गुफ्थकू करते हुए उनके साथ बातचीत करते हुए। पहले चलन में जैसा कि हमने बताया कि प्रहान मंतरी वहाँ पे देखिए जो लोग इस पूरे आप देख सकते हैं कि वहाँ पे मेरे ख्याल से स्कूल के बच्चे हैं जो कि अपने घर से अब तक जो एक ट्रेडिशनल जो साधन रहे हैं ब अब उन बच्चों के जीवन में भी बदलाव आएगा वो भी अपने घरों के आसपास बैठेंगा मेट्रों में और वो एक जगह से दूसरी जगह जा पाएंगे बच्चे दिव्यांग बच्चे भी उनमें शामिल हैं वो भी आप से कुछ देर पहले आपने देखा वो उन पहले बता कि जब भी प्रहानमंत्री किसी भी शहर में मेट्रो का उधगाटन करने जाते हैं वो खुद भी उस मेट्रों में सवार होकर यात्रा करते हैं वहां के लोगों के साथ बातचीत करते हैं उनके अनुभवों को सुनते हैं समझते हैं अपने अपने बारे में जो अ चारा करते हैं यह इस वक्त आप देखिए प्रशान मंत्री के आसपास बाद च हूँ है और प्रहान मंत्री उटका से उनसे ऐन से हाल का हाल चाल सुन रहे हैं समझ रहे हैं जान रहें उनքके कंद्सों पहथ रिखे यह आप किसी भी व्यक्टी के लिए कितना गौरब का ये पल होगा जब प्रधान मंत्री देश के भारत जैसे देश के प्रधान मंत्री नरिंदर मुदी किसी व्यक्ति के कंधे पर हाथ दे कर उनके साथ वो बात करें, उनके बगल में वो बच्चे बैठें, उनकी पीट थप थपाएं, उनके लिए कितना को प्रणाम करते हुए प्रहनवन को साथ बातचीत करते हुए और मुझे लगता है कि साफ तोर पर ये वो बच्चे हैं जो अब तक बसों के जरीए या प्राविट ट्रांसपोर्ट के जरीए अपने स्कूल कॉलेज के तरफ जाया करते होंगे लेकिन अब अब वो बहुत ही क कम पैसे में बहुत ही कम वक्त में अब वो अपने स्कूल का सफर तैकर पाएंगे कॉलेज तक पहुंच पाएंगे और तमाम वो सारे बच्चे आप देख सकते हैं वो स्कूल के बच्चे वहां पे मौजूद दिव्यांग बच्चे भी मौजूद हैं प्रहानमंत्री के एक एस्पिरेशनल डिस्टिक है एक आकांग्शी जिला है हर वो जिला चाहता है देश का कि हमारे यहां भी पुने की तरह लखनों की तरह बाकी शहरों की तरह यहां भी वो तमाम सुविधायों हो जो की दूसरे बड़े शहरों में है इसलिए भी उन आकांग्शी जिलों क जो लोग हैं उनके मन में भी ये सपना की प्रहान मंत्री उनके शहर आएं और यहां भी मेट्रो की सौगात उन्हें दे पॉब्लिक ट्रांस्पोर्ट के तौर पर ये कहीं न कहीं प्रहान मंत्री इस बात को लेके हमेशा एक प्रतिबद रहें कि पॉब्लिक है उसकी तरफ आगे बढ़ें एलेक्रिसिटी पर हम जानते हैं कि री निवेबल जो सूर्सेज हम उसकी तरफ जाएं और जैसे कि हम नापको दिखाया इस गरवारे मेट्रों पर आपने देखा री निवेबल एनरजी के बारे में भी बड़ी-बड़ी बाते लिखी गए थी क किस तरह से इस मेट्रों में 40 फीसद एनरजी जो है वो सोलर एनरजी के तौर पर लिया जाएगा उसका यूज किया जाएगा जो वेस्ट है उसको कैसे वेल्थ के तौर पर इस मेट्रों में भी हम आपको आगे बताएंगे किस तरह से उसका यूज किया गया है वेस्ट वेल का पब्लिक ट्रांसपोर्ट खासकर अगर मेट्रो की सेवा वहां पहुंच जाती है बहुत ही आसान और बहुत ही आरामदायक सफर आप महसूस करते होंगे जो लोग भी मेट्रो में कभी कभी सफर किये हों और ये आज प्रुहान मंत्री जब सफर कर रहे हैं ये 12 किलोमेटर क खंड है जिसका प्रुहान मंत्री ने बटन दवाकर उसका अउधिость काटन किया हरी झनी दिखाई प्रुहान मंत्री ने कुल लंबाई अगर जब ये पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा अभी ये फेज वन का कंप्लीट हुआ है फेज टू जब कंप्लीट हो जाएगा तो 32 किलो मिटर से भी अधिक की इसकी कुल लंबाई होगी और इस पर ये भी कई महतुपुर्ण ये बात अब ये देखिए अब ये मेट्रो आनंद नगर मेट्रो श्रसंतक ये मेट्रो पहुँच चुकी है अनंद नगर मेट्रो श्रसंतक स्वार गेट से अनंद नगर मेट्रो श्रसंतक प्रहान मंत्री ने ये दूरी तैकी इसका सफर किया तमाम जो अधिकारी हैं वो इसमें मौजूद और प्रहान मंत्री उन तमाम बच्चों और आज का ये पल बहुत ही महतुपुर्ण महाराश्टर के लोगों के लिए पुने के लाखों वासिंदों के लिए कि अब उनकी जीवन में मेट्रो के शिर्बात हो चुकी है पबलिक ट्रांसपोर्ट की लिहाज से आज का दिन काफी महतुपुर्ण जब उनकी डिपेंडेंसी बसों और बाकी जो प्राइबेट वेहिकल से उसके हट कर अब मेट्रो के जरी अब वो एक जगह से दूसरी जगह उनकी मॉबिलिटी संभब हो पाएगी प्रहानमंत्री एसकलेटर के जरीए अब मेट्रस उतर कर नीचे की तरस्टेशन की तरफ आते हुए और ये बारह किलोमेटर खंड का प्रहानमंत्री ने आज योद घाटन किया है कुल अगर लागत की बात की जाए तो ग्यारह हजार चार सो करड़ो पैसे अधिक कीस में लागत आई है गरवारे मिट्रस उसन से आनद नगर मिट्रस उसन तक किया सफर प्रहानमंत्री ने पूरा किया और किस तरह से जो खंड टू होगा फेज टू होगा उसमें कौन-कौन से स्टेशन बनेंगे क्या वो एलिवेटेड होंगे क्या वो अंडर ग्राउंड होंगे इसका भी आपने देखा गरवारे मिट्रस उसन पर हो वो प्रदर्शनी का वो उन्होंने अवलोकन किया उन्होंने निरिक्षन किया और अब वो अपने अनुभव को साजा करते हुए आगंतुक पुस्तिका में प्रिहान मंत्री अपने इस अनुभव को बया करते हुए शब्दों के जरीए मेट्रों में उनका सफर कैसा रहा उन बातों को शब्दों के जर्याइब बाया करते हुए प्रहान अरेंद्र मोदी आगंतुग पुस्तिका में आनंद नगर मेट्रो श्रसन की ये खास तस्वीरें गरवारे मेट्रो श्रसन से प्रहान मंत्री चले थे और अब वो आनंद नगर मेट्रो श्रसन तक पहुँच चुके हैं और जैसा कि हमने कहा कि ये जो फर्स्ट फेस है उसमें पीसी एमसी से स्वार गेट और वनास से रामवारी दो रूट पर मेट्रो चलेंगी दोडेंगी और शिशिर हमने देखा कि आप भी इन तस्वीरों के गवा हैं किस तरह से प्रहान मंत्री आनंद नगर मेट्रो श्रसन पर पहुँच चुके हैं गरवार मेट्रो श्रसन पर वो सवार हुए थे उन्होंने जसा कि आप भी कह रहे थे कि वो जब भी जाते हैं आम नागरिक जो बैठे होते हैं मेट्रो में उनसे वो बातचीत करते हैं कि आज कुछ दिव्यांग बच्चे थे कुछ बच्चे स्कूल कॉलेज के बच्चे थे बहुत ही महतुपन उनके जीवन में भी ये काफी खास लमा जब देश के प्रहान बंति उनके साथ एक आम व्यक्ति की तरह मेट्रो में वो सवार थे और बातचीत कर रहे थे कैसा रह कि प्रहान मंतिरी का ये छोटा सा सफर रहा गरवारे से आनंद नगर मेट्रो संते का सफर और इस सफर के दौरान उन्होंने छात्रों से बातचीत की मुझे लगता है कि ये वो छात्र होंगे स्कूल जाने वाले कॉले जाने वाले जो की आम दिनों में अब से पहले तक वो या तो ट्रांस्पोर्ट के दूसरे साधनों का इस्तेमाल करते होंगे या फिर प्राविट वेहिकल का लेकिन अब आज के बाद से वो